नमस्कार आप सभी का स्वागत है लीडिंग भारत टीवी में और मैं हूँ आपके साथ कशिश पांडी बिग बॉस रियालिटी शो में प्यार तक्रार और वार सब देखने को मिलता है इस शो में जादतर कंटेस्टेंट की घर से बाहर कोई ना कोई कॉंट्रोवर्सी चल रही होती है वहीं बिग बॉस ओटीटी थी में इस बार सत्रा कंटेस्टेंट आये थे जिसमें सिर्फ घर में लवकेश कटारिया, विशाल पांडे, सना मकबूल, शिवानी कुमारी, रनवी शोरे, अर्मान मलिक, कृतिका मलिक, नेजी और साई केतन ही बचे हैं आपको बता दे, बिग बॉस के इस सीजन में एक कंटेस्टेंट को हेड आफ दा हाउस बनाया जाता है, जिसके पास घर की सारी पावर्स होती है वहीं इस बर Head of the House रन्वे शोरे बने हैं जिसके बाद Big Boss ने उन्हें कंटेस्टेन को नॉमिनेट करने की पावर दी है Big Boss OTT 3 में 9 लोगों में से 3 के सर पर नॉमिनेशन की तलवार लटक रही है लोग गैस कर रहे हैं कि अब शो से किसका पत्ता कटने वाला है Big Boss OTT 3 में फिनाले का काउंटडाउन भी शुरू हो चुका है इस सब्ते 3 लोगों पर नॉमिनेशन की तलवार लटक रही है जिसके नाम है लवकेश कटारिया, विशाल पांडे और शिवानी कुमारी सोशल मीडिया पर महाल बनने लगा है, लोगों ने अपनी अपनी कैलकुलेशन भी करने शुरू कर दी है कई लोगों को लग रहा है कि Big Boss फिनाले में सिफ एक हफता बाकी है तो फिर से डबल इविक्ष्टन हो सकता है देखे सोशल मीडिया ट्रेंड्स में किस पर खत्रे की तलवार लटक रही है Big Boss के शुरू होते ही लोगों के बीच काफी क्रेज आ जाता है हर कोई अपने अपने फिवरिट कंटेस्टन को सपोर्ट करने में लग जाता है वहीं अप सोशल मीडिया पर भी एक पोस्ट बहुत तेजी से वाइरल हो रहा है जिसमें जनता से ये पूछा गया है कि इस हफते कौन सा कंटेस्टन घर से बेघर हो सकता है जिस पर जनता ने भी अपना जवाब दिया है एक ने लिखा है इस हफते शिवानी इविक्ट हो जाएगी एक ने लिखा है बाई बाई भाबी लवर विशाल पांडे एक और कॉमेंट में शिवानी का नाम है एक ने लिखा है शिवानी कुमारी या फिर विशाल वही एक कॉमेंट ऐसा आया है जिसने बोला है कटारिया यानि कि लवकेश कटारिया और विशाल पांडे सेफ हैं एक और दर्शक ने लिखा है शिवानी जाएगी वहीं दूसरे कॉमेंट में विशाल पांडे का नाम गेस किया गया है कई लोगों ने शिवानी के नाम लिखे हैं वहीं एक यूजर ने लिखा है वोट के हिसाब से विशाल जाएगा लेकिन मेकर्स चाहेंगे तो बदल देंगे एक ने लिखा है विशाल ही जाएगा क्योंकि उससे कम वोट किसी को नहीं मिलेंगे आपको बता दे कि अर्मान मलिक पूरे सीजन के नॉमिनेटेट थे लेकिन बिग बॉस ने रनवी शोरे को किसी एक को नॉमिनेशन से बचाने की पावर दी जिसका उन्होंने इस्तिमाल किया और उन्होंने अर्मान मलिक को नॉमिनेशन से सेफ कलिया वेल दोस्तों आपके अकॉर्डिंग इस हफते कौन सा कंटेस्टन घर से बेघर हो सकता है अपनी राइ कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताए